एक गांव में वास करते थे एक मुर्गा एक कुत्ता। उन दोनों में बहुत ही अच्छी दोस्ती हो गई थी। सुन रहे हो डोगी भाई, लाइफ बहुत ही बोरिंग हो गई है।
क्यों, क्या हुआ है?
और क्या होगा, वही सुबह सुबह सबके उठने से पहले उठकर सबको सुबह सुबह जगाना और खाने की तलाश में लग जाना अच्छा नहीं लगता है अब।
ठीक बोल रहे हो मुर्गे भाई, एक ही जैसा है जीवन हम दोनों का। मुझे और अच्छा नहीं लगता एक ही जगह घूमना और इधर उधर घूम के खाना ढूंढना। हाँ,
मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है, चलो एक काम करते हैं।
क्या आइडिया?
तो चलिए ना, हम दोनों मिलकर कहीं घूमने चलते हैं। कहीं घूमकर आएंगे तो हम दोनों का मन अच्छा लगने लगेगा। हाँ,
बहुत अच्छा आइडिया है, तो चलो घूमने चलते हैं। मैं बहुत दिन से घूमा नहीं हूँ, बहुत ही मज़ा आएगा। हाँ
हाँ, तो फिर कल सुबह हम लोग रवाना हो जाएंगे, ठीक है?
हाँ ठीक है।
अगले ही दिन सुबह सुबह दोनों दोस्त निकल पड़े घूमने के लिए। कुछ जगह घूमने के बाद जब वो दोनों थक गए तो डोगी भैया, घूम घूम के ना मैं बहुत थक चुका हूँ, चलिए ना कहीं ठहर के आराम करते हैं, फिर कल सुबह निकलेंगे घूमने के लिए। हाँ
हाँ भाई, मैं भी बहुत थक चुका हूँ, चलो उस पेड़ के नीचे आराम करते हैं। हाँ
हाँ ठीक बोल रहे हो, चलो आज हम लोग यहीं आराम करते हैं। यही कह के दोनों दोस्त पेड़ पे आसरा लिए। कुत्ता पेड़ के घोंसले में रहा और मुर्गा डाल पे। देखते ही देखते रात बीत गई और सुबह होते ही जब मुर्गा बांग दिया तो उसकी आवाज़ सुनकर वहाँ उसे खाने के लालच में लोमड़ी आ गया।
अरे ये यहाँ क्या कर रहा है? कहाँ से आया है ये? अगर मेरे हाथ लग जाए तो इसे बड़ा ही मजे से खाता मैं। कैसे भी करके इसे नीचे उतारना ही पड़ेगा। अरे मुर्गा भैया, मुर्गा भैया, वहाँ क्या कर रहे हो? नीचे आओ ना।
क्यों लोमड़ी भाई?
कितने अच्छे हो तुम देखने में, कितने रंग बिरंगे हो। एक बार नीचे आओ ना, तुम्हें अच्छी तरह देखना चाहता हूँ और दोस्ती करना चाहता हूँ।
हम्म, तुम्हारी चालाकी मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ।
रुको, मजा चखाता हूँ। क्या हुआ लोमड़ी भैया, जो बोलना है वहीं से बोलो ना, मैं सुन रहा हूँ।
दांत, इतने दूर से कोई बात करता है और पत्तों के बीच में से सही से तुम्हारा चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है। एक बार नीचे आओ ना दोस्त, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। तुम्हारे गले की आवाज़ कितनी मीठी है, आओ ना नीचे।
ठीक है, तुम इतना बोल रहे हो लोमड़ी भाई तो फिर मैं नीचे उतर रहा हूँ, लेकिन इससे पहले मेरा रक्षक नीचे पेड़ के घोंसले में सो रहा है, उसे पहले उठाओ।
अरे नीचे घोंसले में एक और मुर्गा है। बेकार में मैं अपने समय खराब कर रहा था उसे नीचे उतरने के लिए बोल के। जाता हूँ, पहले उसको ही खाता हूँ। अच्छा भाई ठीक है, मैं पहले तुम्हारे रक्षक को ही जगाता हूँ।
लोमड़ी पेड़ के घोंसले की तरफ बढ़ा उसे खाने के लालच में, और मुर्गे का दोस्त कुत्ता उसका गला पकड़ा और उसकी वहीं मौत हो गई। और मुर्गा पेड़ पे खड़े खड़े देख रहा था तमाशा बड़े ही मजे से। लोमड़ी मर गया। Thank you doggy भैया।
ये बहुत पहले की एक बात है। एक घने जंगल में रहता था एक कौवा, एक हिरन, एक चूहा और एक कछुआ। चारों की एक दूसरे में जान बसती थी। सुख में, दुख में, संपदा में, विपदा में रहती थी चारों की अप्रतिम दोस्ती। एक दिन
आज का दिन सच में बहुत मोहक है। नरम धूप, ठंडी हवा, जैसे चमत्कार। अरे कछुआ भाई निकल गए हैं खाने के तलाश में, बड़ी जल्दी।
इससे पहले कि कौवा कछुए को बुलाता, कहीं से एक जाल आकर गिरा कछुए के ऊपर। जाल में फंसा कछुआ जब झटपटाकर जाल से निकलने की कोशिश करने लगा तो और भी जाल में फंसता चला गया। जाल की डोरी को पकड़े हुए पेड़ के पीछे से निकलकर आया एक शिकारी। उसके बाद
अरे बाप रे, कछुए को कंधे में लेकर शिकारी तो निकल पड़ा। अब क्या करूं? जाता हूं, सबसे पहले चूहे और हिरन को खबर देता हूं।
कौवे ने उड़ना शुरू किया और सीधा पहुंचा चूहे के घर के सामने। उसके बाद
अरे अरे चूहे, अरे चूहे भाई, अरे अभी निकल बाहर, भयानक विपदा है।
क्या हुआ क्या हुआ?
अभी हिरन भाई के पास जाना होगा, चलो जल्दी।
अरे विपदा किस बात की है वो तो बताओ ना।
अरे मत पूछो मत पूछो भाई, कछुए भाई पर बहुत बड़ी विपदा आई है, शिकारी के जाल में फंस गए हैं कछुए भाई। चलो जल्दी हिरन भाई को बताते हैं, कुछ तो करना पड़ेगा।
हाँ हाँ, चलो चलो जल्दी।
इसके बाद जितना जल्दी हो सके कौवा और चूहा पहुंच गए हिरन के घर पे। हिरन दूर से ही उनको देखकर बोला।
आओ आओ, बैठकर जरा बातें करते हैं। समय नहीं है, अभी निकलना पड़ेगा। कछुआ भाई विपदा में फंस गए हैं, अभी चलो।
क्यों, क्या हुआ है?
अरे कछुए भाई को कंधे पर बांध कर एक शिकारी चल पड़ा अपने रास्ते। कछुए भाई को बचाना होगा, जल्दी चलो वरना कोई आस नहीं बचेगी।
हाँ चलो चलो।
हाँ चलो चलो। किस तरह से कछुआ भाई को बचाओगे, सोचा है कुछ?
नहीं, कुछ दिमाग में नहीं आ रहा है।
अरे मुझे एक तरकीब सूझी है, सुनो।
तीन दिमाग एक जगह लगकर पता नहीं क्या परामर्श किया। उसके बाद हिरन चूहे को पीठ में बिठाकर दौड़ पड़ा। दूसरी तरफ कौवा भी आसमान में अपने पर फैला रहा था। अचानक दिखाई दिया कि शिकारी कछुए को कंधे पर लादकर महा आनंद से चल रहा है। हे, आज घर जाकर ना कछुए का मीट बनाऊंगा। कछुए का मीट, ओह, बहुत दिनों बाद खाऊंगा जमकर। अचानक शिकारी देखता है कि दूर एक हिरन गिरा हुआ है और उसके ऊपर बैठा है एक कौवा जो हिरन को चोंच मार रहा है। हे, हे, क्या वो हिरन का मीट है? कोई गंध तो आ नहीं रही, पर पर सोचो सोचो रात में हिरन का मीट खाऊंगा, चावल। <laughs> पता नहीं आज किसका मुंह देखा था। मैं आ रहा हूं हिरन। शिकारी जाल समेत कंधे से कछुए को उतार कर एक पौधे के सामने मिट्टी में रखकर जल्दी जल्दी हिरन को देखने चला गया और उसी का फायदा उठाकर प्लान के अनुसार चूहा काट देता है कछुए का जाल और दोनों दूर जाकर घास फूस में छिपकर मजा लेते हैं। हाँ, अरे यार, मुझे बेवकूफ बनाया, बेवकूफ बनाया मुझे। मरा हुआ हिरन तो जिंदा हो गया। अरे चलो यार, कछुए को ही घर लेके जाता हूं और खाता हूं। फिर वो शिकारी रास्ते के किनारे पौधे के पास आकर खड़ा होता है, लेकिन यहां पहुंचकर वो पूरी तरह से आश्चर्य में पड़ जाता है। और उसके बाद, हे भगवान, हे भगवान, ये क्या भूल कर बैठा मैं। हिरन भी गया और कछुआ भी गया। हाय हाय हाय, ये मैं क्या भूल कर बैठा भगवान। हिरन भी नहीं मिला और कछुआ भी गया।
चुपचाप घर निकल लो अब।
जयपुर के विद्यालय में पांचवी कक्षा में एक लड़का नया आया था। उसका नाम था जलधर। उसके मामा पुलिस में थे और इसका पिताजी थे डिटेक्टिव, इसीलिए ये भी अपने आप को एक डिटेक्टिव समझता था। लेकिन एक दिन घटा एक घटना।
सुना है तू, कल जगदीश बाबू के घर से बर्तन चोरी हो गया? क्यों नहीं होगा, अंधेरे में है उनका घर, लेकिन हमारे घर से चोरी करना बहुत मुश्किल है।
क्यों क्यों?
मेरे कहने से रामू काका घर के दरवाजे पे बर्तन सजा के रख देते हैं ताकि चोर अगर दरवाजा खोलने की कोशिश करे तो बर्तन नीचे गिर जाए और आवाज से घर वाले उठ जाए और चोर भी भाग जाए। सच में जलधर का दिमाग बहुत है। ओए, तुम लोग सुने हो कल जलधर के घर से बहुत बड़ी चोरी हुई है।
हाँ, ये क्या बोल रहा है?
दो दिन सब्र करो, चोर को रंगे हाथ पकड़ूंगा।
लेकिन दो दिन से दो महीना गुजर गया, जलधर चोर नहीं पकड़ पाया। इधर स्कूल में घटने लगा घटना। क्लास में शुरू हो गया लंच बॉक्स चोरी।
ए रमेश, खाने में क्या लाए हो आज?
ये देख, पूड़ी और सब्जी, चल हाथ मुंह धोकर आके खाते हैं, चल।
हाँ चलो। ये क्या आपका लंच बॉक्स गायब? बताओ क्या होगा?
क्यों जलधर, चोर पकड़ पाएगा तू? बता। दो दिन समय दो, चोर को रंगे हाथ पकड़ूंगा।
दो दिन बीत गया लेकिन चोर नहीं पकड़ाया। दो दिन बाद फिर से।
शैतान चोर मेरा खाना चोरी करके सारा खा गया। तू फिक्र मत कर, मैं चोर पकड़ लूंगा। जलधर, तू तो सिर्फ बोलता है, चोर क्यों नहीं पकड़ता?
तुम लोग अपने में झगड़ा ना करके चोर को पकड़ो।
मुझे पता है चोर कौन है।
कौन?
हमारे स्कूल में जो नया पियोन आया है वो। तू बकवास मत कर, वो ब्राह्मण है और अच्छा है, सीधा साधा, वो चोर नहीं है। हम्म।
हाँ सच में, पियोन को मैं बहुत बार खाना दिया हूँ, लेकिन वो खाते ही नहीं किसी का खाना। बकवास मत कर तू।
ओहो, तुम लोग मेरी बात तो सुनो। जब तक डिटेक्टिव चोर को पकड़ ना ले तब तक शक करता है, जैसे मैं किया हूँ। थोड़ा सब्र करो, उस चोर को मैं रंगे हाथ पकड़ूंगा।
क्यों जलधर, तेरा चोर कहाँ गया?
लगता है मेरे डर से भाग गया वो।
सुने हो तुम लोग, प्रिंसिपल के रूम से लंच बॉक्स चोरी हो गया।
क्यों जलधर, अब क्या करोगे?
कल मैं जाल बिछाऊंगा, देखता हूँ चोर कैसे नहीं पकड़ाता है।
मुझे लगता है जो हमारे घर से चोर बर्तन चुराया था वही चोर होगा, सच में।
एक बार चोर पकड़ा जाए फिर सीधा उसको पुलिस के पास ले जाएंगे।
बातों के अनुसार जलधर क्लास में टिफिन रखकर आया। पूरी, छोला, हलवा रखकर छिपकर देखने लगा। तभी अचानक
क्यों जलधर, लग रहा है यही चोर तेरे घर पे चोरी किया था, तो फिर इसी को ले चलते हैं थाने।
उसके बाद जलधर अपने आप को सबसे कहने लगा कि मैं एक डिटेक्टिव हूँ। हा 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 हा।
प्राचीन समय की बात है। शंकर शर्मा नामक एक भद्र पुरुष गांव में रहते थे। कुछ दिन पहले ही वे शांति निकेतन में एक घर खरीदे थे। घर खरीदने के कुछ दिन ही बाद एक विचित्र प्रकार की घटना घटी।
इक्कीस सौ इक्कीसवीं सदी में भूत, ये तो अचंभों की बात है।
अगर ऐसा नहीं होता तो रात के समय जंगला पर पत्थर कौन मारता। बरामदे में हड्डी और खोपड़ी पड़ी रहती है। डर के मारे पत्नी और बच्चे उस घर में नहीं जाना चाहते, इसलिए सोचता हूँ उस घर को मैं बेच दूँ।
अगर आप आज्ञा दे तो।
बोलो।
बहुत दिनों से इच्छा था कि मैं अपने आंखों से भूत देखूं। अगर मैं आपके उस घर में एक दो रात रह जाऊं तो?
ठीक है, कब जाना चाहते हो बताओ।
अगला शनिवार को। इसके साथ कल ही अमावस्या है। चलिए आप और हम दोनों चलते हैं।
ठीक है, तो कल ही चलो। दूसरे ही दिन शंकर शर्मा उस आदमी को लेकर अपने उस नए घर पहुँचे।
वाह, आपका घर जितना बढ़िया है उसका चारों ओर का परिवेश और सुंदर है।
अरे नमस्कार शर्मा जी, आइए आइए आइए। कब आए? यही तो आज दोपहर में। साथ में वह कौन है?
अरे मैं इनका दूर का संपर्क का भतीजा हूँ, शांति निकेतन देखने आया हूँ।
वाह, बहुत अच्छा। रहोगे ना दो चार दिन?
जी हाँ, दो चार दिन रहूँगा।
तो ठीक है, मैं भी एक दिन आकर यहाँ पर अड्डा जमाऊंगा। अभी मैं चलता हूँ।
वो आदमी कौन था?
वही उस तीन तल्ला घर का मालिक है। कम से कम तीन सौ चार सौ एकड़ जमीन का मालिक है वह।
घर बेचने वाले थे, क्या कोई खरीदने वाला मिला है?
भूतहा घर बोलकर चारों ओर बात फैल गई है, फिर इसे कौन खरीदेगा बताओ। वैसे दुबे जी ने तो खरीदने की बात कही थी हमसे, लेकिन इस घर को बेचने की इच्छा मेरी अभी नहीं है।
हम्म।
घटना उस समय के लिए तो टल गई, लेकिन उसी दिन रात में <laughs> अरे बाप रे बाप, आपके घर खरीदने के कुछ पहले ही सांप डसने के कारण रतन नाम के एक लड़के की मृत्यु हो गई थी। वास्तव में वह एक पागल था। उसका श्राद्ध अच्छी तरह उसके घर वाले नहीं किए। लगता है मर कर के भी वह पगलामी करता है। जो भी हो, थोड़ी सावधानी से रहिएगा। मैं चलता हूँ। अंत में यहाँ पागल भूत।
भूत पागल हो चाहे जैसे भी हो, किसी के घर में तो जूता चप्पल पहनते हुए घूमते हुए तो नहीं देखा है हमने।
अने
ये देखिए, आज सुबह ही मैं आपके घर के पीछे ये पाया हूँ। सुनिए, आज रात में ही हम ही लोगों को पहरा देना होगा। वह देखिए, वो कौन आ रहा है।
सही बात है तो।
इस बार मजा देखिए।
<laughs>
क्या हो रहा है?
कौन कौन हो तुम?
मैं जग्गू मैं जग्गू पगला हूँ। तो बेटा राखाल, तुम शर्मा जी का घर दखल करने के लिए मेरा नाम भूत रखकर प्रचार कर रहे हो, तो मैं आगे ही तुम्हारा गर्दन मरोड़ूंगा।
तो ठीक है भाई, आज तुम्हारे ही कारण इस घर का भूतहा नाम मिट गया। लेकिन एक बात मेरे समझ में नहीं आ रही है।
क्या बात?
राखाल भट्टाचार्य के पास तो बहुत पैसे हैं, अगर वे चाहते तो अपने ज़मीन पर ही खूब बढ़िया घर बनवा लेते, तो हमारे इस सामान्य घर को वे दखल करना क्यों चाहते थे?
कारण भूत का डर नहीं दिखाने से अपना घर तो नहीं बेचते।
आप शांति निकेतन में आकर बात को नहीं समझ पाए। इस संसार में जो भी आता है, जिसके पास जितना रहता है वो और चाहता है। राजा भी गरीब जनता का पैसा चुराकर बहुत महान बनता है।